Whereas और while. इन दोनों ही कंजंक्शंस का प्रयोग जबकि के सेंस के लिए भी किसी वाक्य में किया जा सकता है। जब किसी वाक्य में जबकि का सेंस आए तो किस तरह से इनका यूज किया जाना है, ये बात इस वीडियो लेक्चर के माध्यम से आप उदाहरण के साथ समझेंगे। देखिए, एग्जाम्पल आपके सामने है, दूल्हा केवल 20 साल का है जबकि दुल्हन 30 की। दूल्हे को ग्रूम कहते हैं, दुल्हन को ब्राइड कहते हैं। The groom is only 20 years old while the bride is 30। आप while की जगह whereas का प्रयोग भी यहां पर कर सकते हैं। मेरे पास 10 रुपए हैं जबकि आपके पास 50 रुपए। I have 10 rupees whereas you have 50 rupees. देखिए, होता क्या है, जब आप सेंटेंस में लिखते हैं 10 रुपए इंग्लिश में तो आप लिखते हैं रुपीज 10, 50 रुपए को आपने लिखा रुपीज 50, लेकिन जब आप बोलते हैं तो आप रुपीज 10 नहीं कहते, आप कहते हैं 10 रुपीज। तो ये लिखने और बोलने में थोड़ा फर्क होता है। I have 10 rupees whereas you have 50 rupees. इसी तरह से एग्जाम्पल है, अयांश के पास एक पेन है जबकि मेरे पास 4। Ayansh has 1 pen while I have 4। यहां पर आप कह सकते हैं 4 पेन्स, लेकिन बार बार पेन कहने की जरूरत नहीं है क्योंकि यह अंडरस्टूड है कि बात पेन की ही हो रही है, तो आप simply while I have 4 ऐसा कह देंगे तो क्लियर है कि 4 पेन की बात हो रही है। हमारे साथ 5 लोग हैं जबकि उनके पास 50 या उनके साथ 50। तो देखिए, we have 5 people whereas they have 50 people. लेकिन पीपल कहना जरूरी नहीं है, आप 50 भी कहते हैं तो अंडरस्टूड है कि लोगों की ही बात हो रही है, पीपल की ही बात हो रही है, तो आप 50 कह सकते हैं, 50। We have 5 people whereas they have 50। Whereas की जगह while का प्रयोग आप कर सकते हैं।